ओ, कलीसिया, आज इस समय के चिन्नों को कैसे दिखना चाहिए, जिसमें हम रह रहे हैं, जिता तुम करवरी की और तेजी से दोड़ सकते हो, दोड़ो, उस जीवन के लिए, किसी कलीसिया के लिए नहीं, लेकिन इशु मसी के लिए अपने आपको उसके साथ एक करो, और किसी संस्था या किसी कलीसिया संपरदाय के साथ नहीं, मसीया के साथ एक, और निश्चे करो, कि यह वही है, आप बस कुछ भी ऐसे ही नहीं ले सकते हैं, आपको निश्चे होना होगा, कि यह वही है, क्या ही यह एक होने का समय है? अब हम देखते हैं, कि उन्होंने मसीया को ठुकराय था, और फिर अपने आप में खटा होकर, एकत्र हो गए, और अपने आपको संगटन मना दिया, और एक प्रस्ताव को किया, कि यदि कोई भी व्यक्ती इश्चे को एक नभी करके मानता है, या स्विकार करता है, उसे कलीशिया से निकाल दिया जाएगा, आपको याद है, वो अंदा लड़का जो बिना दिर्ष्टी के साथ वहां पर बैठा हुआ था, और चेलो ने कहा, किस ने बाप किया, उसने, या उसके पिटा ने, या उसकी माता ने, और इश्चे ने कहा, इस मामले में किसी ने नहीं, लेकिन जिससे की परमेशर के कारियर प्रकट किये जाएं। और याद रखना, उन्होंने कहा कि माता और पिटा कुछ नहीं कह सकते हैं, उन्होंने कहा, वे जानते हैं, ये हमारा पुत्र है, लेकिन हम ने जानते वो कैसे चंगा हुआ था, क्योंकि यहुदियों ने कहा था, कि कोई भी व्यक्ति उससे नभी होने के लिए मान लेता है, इस बात के लिए उन्हें निकाल दिया जाएगा। लेकिन आप देखना, परमेशर का कारिय यह था, कि इस लड़के ने उस जुन्ड से तालुक नहीं रखा, उससे कहा, अब यह मेरे लिए एक अजीब सी बात है, कि आप नहीं जानते वो मनेशर कहां से आया है, और फिर भी वो मुझे आखो की दिरिश्टी देता है। देखो, अब वो ऐसे कह सकता है, देखो, यह परमेशर का कारिय था, उसे चंगाई दी गई थी, और उसे ठीक किया था, और वो इसे कह सकता है, क्योंकि उसके पास कहीं से भी कोई तार नहीं थी, क्यों से बांदे हो, वही वो एक था, जिस पर कारिय किया गया था, और नेच्चे ही उसने देखा, उसके जीवन में पहली बार देखा। अब यहिने अपने आपको एश्यो के विरूद एक किया और इसके मसियत के विरूद में और इसके मसियत के संधिश के विरूद में एक किया, हम अब बिलकुन उनी बातों को होते वे देख रहे हैं। क्लिस्या को नाच करें और के उसके बात होता है जब कलिस्या भी खुद को कलिस्या संगठना में एक कर लेती है जो विश्व कलिस्या संगठना है ताकि इंकार करें और संदेश को और वचन को नष्ट करें वे वचन से मुड़ गए हैं जो कलिस्या की पास है वे से स्विकार नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये उनके संस्थापक नियम के विरुद है कोई फरक नहीं पड़ता कि कितने ही अगनी के खंबे हमारे बीच में मंडराते हों लोगों के बीच में या किते लोग किती बाते पहले से बताए गई होंगी और वे हुई हों और वे बड़े चिन जो उसने अंतिम दिनों के लिए प्रतिग्या की थी वे इसे नहीं कर सकते हैं इसलिए वे अपने आपको एक कर रहे हैं और यहां आपका पास्टर और बोश से आपको बता सकते हैं यही अर्थ है कि उनका उन संसार के गिर्जागर के सदेस्यों का सम्मेलन है इसके उपर एक लूचरन सेवक है जो यदि वहां पर एक आपदा आती है यहां यह आजपास में यह घटित होता है यदि हम गिर्जागर के सदेस्यों के सम्मेलन के साथ एक नहीं होते हैं तो तब हमारी कलिसिया कलिसिया नहीं रहेगी और वे एक सामा रखने के स्थान के नई इस्तिमाल कर सकते हैं यह यदि हम भाईयों में से कोई एक देखता है कि कोई तो मर रहा है यह तकलीप में है और उसके लिए सिवकाई करने के कोशिश करते हैं ताकि उसे कोई आत्मिक आशिश मिले हम इसके लिए मार डाले जा सकते हैं यह बिलकुल सही है हमें दस वर्ष की संगिय कारावास हो सकती है किसी भी तरह की सेवकाई करने के लिए क्योंकि हम गिरजागर के सदस्यों के समेलन के सदस्यों नहीं है क्या आप फशु की शाप को नहीं देखते हैं समझें देखा अब हम एक होने के समय को आते हुए देखते हैं देखा अब देखना और फिर वो कलीसिया अपने आप में संदेश के विरोध में हुई है और फिर जब ये होता है वे राष्ट अपने आप में साम्यवाद में एक हो रहे हैं ताकि कलीसिया को फिर से नश्ट करें बिलकुल वैसे ही इसने पहले स्थान में किया था देखा ये फिर से बापिस अपने आपको दोराता है इस्राइल को पहले संदेश से मुड़ना था और जब भी संदेश से मुड़ गए तब वो सेना वो राष्ट का जीवन अपने आप में खटा होकर एकत्र हो गए दूसरे राष्टों से और अंदर आकर और करीशिया को नश्ट कर दिया और आज उन्होंने प्रभु एशु के संदेशों को गुमा दिया है और उन्होंने इसे गुमा दिया है और अब समय आया है जहां पर साम्यवा संसार को कलीशिया के विरोत में खटा करके एक कर रहा है देखो इसे इसी तरह से होना है अब यह कहना बहुत ही कटिन है यह उन्होंने जहुदियों के लिए विश्वास करना कटिन था उन्होंने कहा अब आओ भाईयों हम देखते हैं कि यह मारा परमिशर हमारे साथ है और इसलिए हम मंदर के अंदर जाएंगे और अब हम प्रात्ना करेंगे और पवित्र पादरी फलाना फलाना और पवित्र पादरी फलाना और फलाना हमारी प्रात्ना में अगवाई करेंगे फाटक को बंद करो और तीटूस ने अपने स्थान को ले लिया और ठीक वहीं पर लगबग एक सो वर्ष या उससे अधिक वर्षों के लिए खड़ा रहा देखो वो चौकसी पर थे और वे पूरी तरह से भूखे थे यहां तक उन में से एक जन भी शहर से बार ने निकल पाया और वे बूखे होकर मर गए और जब वो वहां पर गया और उन दिवारों को नीचे गिराया और लग की धारा बार आने लगी और जैसे नदिया बैती हों वहीं पर जहां उसने हत्या कर दी हर एक की जो वहां पर था अब प्रभु के दूत ने पहले पुराने नियम में इसकी भविशवाने की थी और बटाया यह घटित होगा और वे सेवक जो पाजरी वर के थे उन्होंने उस पर कारे करना चाहिए था और लोगों को यह बताना चाहिए था बजाए इसके जब इस उनके बीच में खड़ा हुआ उन्होंने उसे पैचाना भी नहीं और एक प्रकार से उसका उपवास उडाने की कोशिश कर रहे थे हम पर एक तरकीक को चला आओ हम देखें कैसे कैसे इसने इसे किया है हमें चिन्न को दिखाओ और उसने कहा मैं क्योंकि उसने बहुत सारे चीजों को किया था और फिर भी वे इसे देखनी पाए देखा और फिर जब उन्होंने उसे इंकार किया उनके समय अपने दिन के संदेश को उन्होंने उस दिन के संदेश को ठुकराया था वे उस दिन के चिन्न को देखने से चुक गए और बाइबल की भविश्वाने का चिन जो उनके सामने पूरा हुआ था और उन्होंने कहा अब आओ अंदर जाएं वे पवित्र मनुष्य थे वे ऐसे मनुष्य थे कि आप उनके जीवन पर उगली भी नहीं उठा सकते थे वो ऐसे नहीं हो सकते थे और फिर एक याजक होंगे एक याजक को मारा जाएगा उसे किसी भी दिन छोटी बात के लिए पत्थर वा करके मार डालेंगे इसलिए उसे एक साप पवित्र जीवन को जीना था वे इसे नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसे बस किसी भी चीज के लिए पत्थर वा किया जाता था और अब वे बड़े मनश्य थे और लोगों की नजर में पवित्र मनश्य थे और फिर भी उन्होंने अंदर जाकर कहा अब हमारे पास परमेशर है परमेशर जो इन सारे युगों में से होते हुए हमारे साथ रहा है हम उसके पवित्र मंदर में जाएंगे वो परमेशर का पवित्र मंदर था लेकिन आप देखना वो अपने पवित्र मंदर में से मुड़ गया था देखा हम परमेशर के भवन के अंदर जाएंगे अब तुम सारे इबराणी जानते हो कि हम यहाँ पर एक चुनीवी जाती हैं वो हम है और वो परमेशर हमारा परमेशर है वो इबराण, इजाक, याकुब का परमेशर वो हमारे साथ है वो खत्ना रहित पलिस्टिरियों से हमें वहाँ पर चुड़ाएगा जैसा कि वे थे वे रोमी और युनानी वो हमें उनसे चुड़ाएगा आओ हम प्रभु के भवन के अंदर जाएं यह अच्छा दिखाई पड़ता है लेकिन उन्होंने क्या किया था वो भवन का बनाने वाला वहाँ पर था एक गलीली जो निचले इस्तर के सुतार के रूप में और वे उससे मुड़ गे थे जब परमिशर ने उसे उस घड़ी के संदेश वाग होने के लिए और वो डाली करके प्रमानित किया और वे इससे मुड़ गे इसलिए सारी प्रातनाएं, सारी इमानदारी और उनका बलिदान परमिशर के लिए कुछ भी माइने ने रखता है जो उन्होंने इसे किया था और परमिशर ने इस बड़ी सेना को एक किया ताकि इसे नश्ट करे और हम आज देखते हैं जैसे कलिसिया, संस्थाओं और इत्यादी में से होती हुई परमिशर के वचन से मुड़ते जा रहे हैं, वे नहीं चाहते कि आप उन्हें इन चीजों के बारे में बताएं और विज्ञान इसे तस्वीरों और हरे चीज के द्वारा साबित कर सकता है और फिर भी वे इसके साथ कुछ लेना जनाने रखना चाहते इसलिए साम्यवाद रूप ले रहा है ताकि इसे नश्ट करे बिलकुल वैसे ही जैसे तितूस ने किया और बाइबल ने कहा वे वैसा करेंगे बिलकुल वैसे ही अब आप देखते हैं हम कहां पर रह रहे हैं उस एक होने के समय पर जब हम इन चीजों को एक होते वे देखते हैं ओ, क्योंकि हम उन चीजों को देखने से चुक गए हैं आप इन बचनों में यहां पर देख सकते हैं और देख सकते हैं कि कहां उसने ये प्रतिग्या की है कि वो क्या करेगा अब हम इसे पूरा होते वे देख रहे हैं हम कलिस्या में देखते हैं उसने जो करने की प्रतिग्या की है हम इसे पूरा होते वे देख रहे हैं हम राष्ट को एक साथ 71 होते वे देख रहे हैं दर्म शिक्षकों को एक साथ 71 होते वे देख रहे हैं हम कलिस्या को एक साथ 71 होते वे देख रहे हैं ये एक होने का समय है ये एक होने की घड़ी है ये ही वो युक का आत्मा है हमें एक होना होगा हर एक चीज जिस पर तुम बात करते हो उसे संस्थागत होना होगा यहां तक सरकार भी इसे स्विकार नहीं करेगी आप जानते हैं एक नागरिक होने के नाते मैं एक नागरिक की रूप में एक संयुक्त राष्ट के एक नागरिक की रूप में नहीं कर सकता हूँ फिर भी मुझे आप मुझे पांच जॉलर का चेक देते हैं और मुझे इस पर अपना नाम डालने की हिंबत नहीं होगी समझें? देखो मैं इसे नहीं कर सकता हूँ देखो यह एक होने का समय है इस सब को किसी संगटन या किसी वर्ग में से होकर जाना है और वो संगटन वही कीजे जो पशु की शाप को लाती है देखा यह एक होने का समय है और यह ठीक उसके अंदर कारे कर रहा है आप इसे केवल खुली आखों से देख सकते हैं यदि आप उसकी और देखते हैं तो यह एक होने का समय है जा हर एक चीज एक साथ एक हो रही है करने के समय है